Hello everyone and welcome back to another video. एक शॉकिंग अपडेट मुझे मिल चुका है और उसके बारे में हम बात करने वाले हैं, इसीलिए बॉलीवुड मुझे सही नहीं लगता। और भाई लोग आप सही सुन रहे हो और टाइटल में भी आपने देख लिया होगा, jersey ने अपना रिलीज डेट अनाउंस कर दिया है और उन्होंने भी 14 अप्रैल का डेट अनाउंस किया है। Lal Singh Chaddha ने कंफर्म कर दिया कि वो लोग 14 अप्रैल को आ रहे हैं। उसके साथ KGF 14 अप्रैल, बीस्ट भी एम कर रहा है। अब इसीलिए मैं बोलता हूँ कि अगर ये डेट जो है regular back to back announce होते हैं इसी डेट में, तो KGF को स्क्रीन्स बिल्कुल नहीं मिलेंगे, क्योंकि jersey अभी अगर 14 अप्रैल को इसने अनाउंस किया है तो वो भी एक स्क्रीन ले जाएगा, फिर KGF एक स्क्रीन ले जाएगा, तो लाल सिंह मतलब जो है वो एक स्क्रीन ले जाएगा। अब बचेगा कितना आप मुझे खुद बताओ, क्योंकि यार डेट्स ऑलरेडी जून जुलाई अगस्त में है, आप लोग फिर भी मतलब इस डेट पे क्यों करना है। और ये राजनीति ही है, क्योंकि ये लोग चाहते ही नहीं है कि कोई दूसरा कंटेंट ऊपर आए, और इनका हमेशा यही रहता है कि कोई भी बड़ा कंटेंट आए। KGF 1 के टाइम भी ऐसा ही हुआ था, दबा दिया गया था, स्क्रीन्स नहीं मिला था, और स्क्रीन्स नहीं मिले तो किसी फिल्म को आप फ्लॉप नहीं बोल सकते, क्योंकि कम से कम स्क्रीन्स तो दो यार। ये क्या मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा, फ्रस्ट्रेटेड हूँ मैं, वीडियो बना रहा हूँ। पहले से ही मैं बोल रहा था यार Lal Singh Chaddha को थोड़ा पोस्टपोन करना चाहिए, मई जून जुलाई महीना थोड़ा फ्री है, मतलब तैयारी करके आओ। KGF के सामने आप रिलीज हो रहे हो, सिर्फ स्क्रीन्स डिवाइड करने का ही ये प्लान है और कुछ नहीं है। आप लोगों को बुरा लगेगा, जितने भी बॉलीवुड लवर है उनको बुरा लगेगा, मुझे अच्छे से पता है। लेकिन एक चीज़ मैं बोलूँगा कि ये पूरा राजनीति ही है, पॉलिटिक्स किया जा रहा है, क्योंकि आप सोच सकते हो इनडायरेक्टली अगर 3 से 4 फिल्में अनाउंस होती हैं तो सबको एक एक स्क्रीन मिलेगा। अब स्क्रीन बचेगा ही कहाँ, क्योंकि 3 से 4 हज़ार स्क्रीन इंडिया में है और उसमें से ये लोग एक एक स्क्रीन सबको मिलेगा तो एक ही स्क्रीन बचता है KGF के लिए, तो कलेक्शन कहाँ से होगा। मिनिमम 300, 400 या 200 होता तो चलता, लेकिन एक ही शो मिलेगा एक ही फिल्म को, कहाँ से मतलब वो कलेक्शन कहाँ से करेगा। और मुझे तो सही डिसीजन नहीं लगता, ये सबसे बैड डिसीजन है। लेकिन ये लोग तो सुधरने वाले नहीं है, मैं ओपनली बोलता हूँ, ओपनली बोलूँगा, ये एक राजनीति ही है। क्योंकि जब आपको पता ही है कि 14 अप्रैल में ऑलरेडी 2 फिल्में क्लास हो रहे हैं, तो आपने अपना रिलीज डेट क्यों अनाउंस किया उस डेट पे? ये मुझे बिल्कुल सही नहीं लगा। और मतलब बॉलीवुड तो कभी बाज नहीं आने वाला अपने काम से, और हमेशा यही करता रहता है। कि दोनों रीमेक फिल्में हैं, Lal Singh Chaddha रीमेक फिल्म है, jersey रीमेक फिल्म है, ऑलरेडी गोल्ड माइन में भी मतलब आप जाओगे तो अवेलेबल है वहाँ पे नानी का jersey. तो ये लोग मतलब सुधरने वाले नहीं है और अपने हिसाब से जो मनमानी है ये लोग करते रहते हैं। सो गाइज आपका इसके बारे में क्या कहना है कमेंट करना मत भूलना, और नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। तब तक के लिए मिलते हैं एक नए अपडेट में एक नई वीडियो में। Thank you for watching.